Hello everyone, welcome you online class. Myself Neha Joshi, I am your science teacher in Navjyoti Global School, Pahadpani. Hope you all are fit and fine at home. तो बच्चों आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास एट्थ की साइंस का चैप्टर नंबर नाइन, जिस चैप्टर का नाम है हमारा रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, जंतुओं में जनन। तो रिप्रोडक्शन का मतलब होता है जनन, और ये किस किसमें पढ़ेंगे हम? जंतुओं जंतुओं में जनन कैसे होता है। Do you recall the process of the digestion, circulation and respiration which you have studied in your previous classes? आपने पाचन, सर्कुलेशन होता है परिसंचरण, और रेस्पिरेशन होता है ब्रीथिंग, जो हम सांस लेते हैं, श्वसन। तो आपने पाचन और सर्कुलेशन और ये ब्रीथिंग के बारे में इससे पहली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं। आप क्लास सिक्स, क्लास सेवन्थ में पढ़ चुके हैं कि किस तरह डाइजेशन होता है, किस तरह सर्कुलेशन होता है और किस तरह रेस्पिरेशन होता है। These process are, these process are essential for the survival of every individual. ये जो हम प्रक्रम हैं ये सभी सभी उत्तरजीविका के लिए बहुत ज़रूरी हैं। जितने भी जीवित हैं ह्यूमंस, इन सब के लिए क्या है, बहुत ज़रूरी है। You have you have also learned about the process of reproduction in plants. हमने प्लांट्स में रिप्रोडक्शन, पौधों में जनन किस तरह होता है इसके बारे में पढ़ चुके हैं। Imagine what would happen if organism have not reproduced. You will realize that reproduction is very important as it is ensures the continuation of similar kind of individuals generation after generation. कल्पना करो कि अगर हम ये जनन ना हो तो क्या होगा। ठीक है, अगर जनन नहीं होगा तो नए पेड़ पौधे उगेंगे, नहीं उग पाएँगे। जनन नहीं होगा तो एक इंसान से दूसरा इंसान उत्पन्न होगा, नहीं होगा। You have already learned in your previous class about reproduction in plant. इससे पहली क्लास, क्लास सेवन्थ में आपने पौधों में रिप्रोडक्शन, पौधों में जनन कैसे होता है ये पढ़ा था हमने। तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, एनिमल्स में कैसे होता है, जंतुओं में कैसे होता है। तो इसका फर्स्ट टॉपिक है हमारा मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, जनन की विधियाँ। Have you seen the young ones of different animals? Try to name some of the young ones by completing table number 9.1। तो टेबल 9.1 है, यहाँ पे देख सकते हैं।
तो टेबल 9.1 में जैसे एनिमल है, एनिमल्स के अंदर ह्यूमन आया है, ठीक है, ह्यूमन का रिप्रोडक्शन होके क्या आता है, बेबी। इसी तरह हम ह्यूमन के बच्चे को क्या कहते हैं, बेबी, और कैट के बच्चे को क्या कहते हैं, इसी तरह कुत्ते के बच्चे को क्या कहते हैं, बटरफ्लाई, हैन। देखो यहाँ पे हैन के बच्चे को, ठीक, क्या लिखा है, मुर्गी के बच्चे को चिक, चूजा कहते हैं। तो इसी तरह आपको बताना है कि आप इन सब के जो हमें यहाँ पे एनिमल्स के नेम दिए, इन सब के बच्चों को क्या कहते हैं। You must have seen the young ones of various animal being born. Can you tell how chick and caterpillars are born? How are kittens or puppies born? Do you think that these young ones look the same before they were born as they do now? Let us find out. तो ये आपसे कह रहे हैं कि आपने विभिन्न जंतुओं को, बच्चों को पैदा होते हुए देखा होगा, ठीक है। तो आप बता सकते हो कि चूजा और कैटरपिलर किस प्रकार जन्म लेते हैं। जो हमारे चिक्स हैं, चूजे हैं, मुर्गी के बच्चे हैं और जो कैटरपिलर होते हैं, ये किस प्रकार जन्म लेते हैं। How are kittens and puppies born? Kitten बिलौटे, बिल्ली के बच्चों को हम क्या कहते हैं, किटन, और पपीज, पपीज हम किसको कहते हैं, कुत्ते के बच्चों को। तो ये दोनों भी कैसे जन्म लेते हैं। Do you think that these young ones look the same before they were born as they do now? क्या आपने सोचा कि ये जन्म से पूर्व वैसे ही दिखाई देते हैं जैसे ये अब दिखाई देते हैं? ठीक है, जैसे आपने कुत्ता जब छोटा है तो उस टाइम पे कितना कैसा दिखाई देता है और जब वो बड़ा हो जाता है तो किस तरह से दिखाई देता है। Just as in plants there are two modes by which animals reproduce. These are first sexual reproduction और सेकंड है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। पौधों की तरह जंतुओं में भी जनन की दो विधियां होती है। पहला है हमारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसे हम कहते हैं लैंगिक जनन, और सेकंड है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसे हम कहते हैं अलैंगिक जनन। तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है 9.2, try to recall reproduction in plants which you study in class seven. तो याद करने की कोशिश करें जो आपने प्लांट्स में रिप्रोडक्शन पढ़ा था क्लास सेवन्थ में। You will remember that plants that produce sexually have male and female reproductive parts. तो आपने पढ़ा होगा जो प्लांट्स के बीच जनन होता है उसमें एक हमारा क्या होता है, मेल पार्ट होता है और दूसरा क्या होता है, फीमेल पार्ट होता है। Can you name these parts? तो क्या आप इन पार्ट्स के नाम बता सकते हो पौधों के? In animal also males and female have different reproductive parts और ऑर्गन। इसी तरह जानवरों में भी मेल और फीमेल दो डिफरेंट रिप्रोडक्टिव के पार्ट्स होते हैं। Like plant, the reproductive parts in animal also produced gametes that fuse to form a zygote. It is the zygote which develops into a new individual.
तो हमने पढ़ा, जिस तरह हमने पौधों में पढ़ा था कि ठीक है, पौधों में हमारा फीमेल और फीमेल नर, सॉरी फीमेल होता है मादा और मेल होता है नर। जंतु, जिस तरह पौधों में नर और मादा होते हैं, इसी तरह जंतुओं में भी नर मादा विभिन्न विभिन्न भाग और इनके अंग होते हैं। ठीक है, पौधों की तरह जंतुओं भी मेल और फीमेल अपना पेयर बनाते हैं और वो पेयरिंग करके हमें क्या देते हैं, एक नया जीव देते हैं। तो इसी प्रकार हम इसको क्या कहते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा male reproductive organs. The male reproductive organs include pair of testes, singular testes, two sperm ducts and penis. The testes produce the male gametes called sperms. Millions of sperms are produced by the testes. Look at the figure 9.2, which show the picture of a sperm. Though the sperms are very small in size, each has a head, a middle piece and a tail. Does it appear to be a single cell? Indeed, each sperm is a single cell with all cell components. तो यहाँ पे आपको देख सकते हो male reproductive organs in human. आपको यहाँ पे ह्यूमंस का मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट दिखाया गया है। तो किस तरह यहाँ पे देखो, यहाँ पे स्पर्म डक्ट है, यहाँ पे पेनिस है और यहाँ पे टेस्टिस है। तो इस तरह आप इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट है female reproductive organ. The female reproductive organs are pair of ovaries, oviducts, tube and uterus. The ovary produce female gametes called ova. In human beings, a single mature egg is released into the oviduct by one of the ovaries every month. Uterus is the part where development of the baby take place. Like the sperm, and egg is also a single cell. तो जिस तरह आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे फीमेल मादा, जो मादा है उसका आपको क्या दिया है, यहाँ पे ऑर्गन्स का डायग्राम दिया है। तो आप इसमें देख सकते हो जो हमारा फीमेल होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होता है, इसमें हमारा एक जोड़ी क्या है, ओवरीज है। ओवरीज को आप कहते हैं अंडाशय हिंदी में, और इसमें अंडावाहिनी तथा गर्भाशय होता है। ठीक है, जहाँ पे हमारा गर्भाशय, जहाँ पे आपका जो बेबी कैरी होता है, ये आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। और जो अंडाशय होता है वो मादा युग्मक उत्पन्न करते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, अंडाणु कहते हैं। फीमेल गैमेट्स कॉल्ड ओवा या एग्स। तो मानव में प्रति मास दोनों अंडाशय किसी एक अंडाशय में विकसित होके अंडा, ये अंडाणु में या फिर आप इसे एग कह सकते हैं, इसमें क्या होते हैं, निर्मोचन होता है इनका, रिलीज्ड होते हैं। ठीक है, तो इस तरह गर्भाशय वह भाग होता है जहाँ शिशु का विकास होता है।
तो आप ये इस तरह देख सकते हैं, ये डायग्राम में आपको दिखाया है। नेक्स्ट है fertilization. The first step in the process of reproduction is the fusion of a sperm and ovum. When sperm comes in contact with an egg, one of the sperm may fuse with the egg. Such fusion the egg and the sperm is called fertilization. तो अब है फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन का मतलब होता है निषेचन, ठीक है। जब ये प्रोसेस होती है हमारी रिप्रोडक्शन, जनन प्रक्रम का जो पहला चरण होता है, शुक्राणु और अंडाणु, यहाँ पे आप देख सकते हो फ्यूजन ऑफ स्पर्म, स्पर्म जो कि आपका मेल का, sorry, fusion of sperm and ovum, sperm male and ovum female, तो ये दोनों आपका when sperm comes in contact with an egg, जब आपका स्पर्म एग के कांटेक्ट में आता है, सच फ्यूजन, तो ये इस तरह का जो मिश्रण है दोनों का, एग और स्पर्म का, ये क्या कहलाता है हमारा फर्टिलाइजेशन कहलाता है, निषेचन कहलाता है। During the fertilization, the nuclei of the sperm and the egg fuse to form a single nucleus. This result in the formation of fertilized egg or a zygote. तो निषेचन के समय जो हमारा शुक्राणु और अंडाणु है संमिलित होकर एक हो जाते हैं और जिसके फलस्वरूप क्या मिलता है, जाइगोट, एक फर्टिलाइज्ड एग। तो यहाँ पे आप इस डायग्राम में देख सकते हो, देखो फ्यूजिंग न्यूक्ली, तो ये दोनों मिलके हम इसे क्या कह रहे हैं, जाइगोट। नेक्स्ट है the process of fertilization is the meeting of an egg cell from the mother and a sperm cell from the father. तो ये जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है ये क्या होती है, meeting of an egg cell from the mother, माँ, देखो माँ के द्वारा प्राप्त हुआ एग सेल और स्पर्म फ्रॉम फादर, तो ये क्या है, so a new individual inherit some characteristics from the mother and father, some from the father. Look at your brother or sister, see if you can recognize some characteristics in them similar to those of your mother to your father. तो जो निषेचन के प्रक्रम में स्त्री जो माँ होती है के अंडाणु तथा नर पिता के शुक्राणु का संयोजन होता है। तो अतः जो नया इनसे माँ और पिता से जो नया आपका एक बर्थ करता है बेबी, तो उसे हम क्या कहते हैं, जिसमें इनके लक्षण आते हैं और जो लक्षण होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, वंशानुगत कहते हैं। तो आप ये देख सकते हैं अपने भाई बहनों पे। Fertilization which take place inside the female body is called internal fertilization. निषेचन की वह प्रक्रिया जो मादा शरीर के अंदर होती है उसे हम क्या कहते हैं, internal fertilization. Internal fertilization occur in many animals including human, cow, dog and hen. तो ये प्रक्रिया बहुत सारे जानवरों में होती है, उन सभी में होती है जो एक नया बेबी या एक नया बच्चा जन्म देते हैं।
अब है हमारा next topic development of embryo ठीक है? भ्रूण का परिवर्धन। Fertilization result in the formation of zygote which begins to develop into an embryo. The zygote divides repeatedly to give rise to the ball of cell. The cell then begin to form groups that develop into different tissue and organ of the body. This developing structure is termed an embryo. The embryo gets embedded in the wall of the uterus for further development. तो अब एम्ब्रियो होता क्या है? एम्ब्रियो का मतलब होता है भ्रूण भ्रूण का परिवर्धन, ठीक है? फर्टिलाइजेशन रिजल्ट निषेचन के फलस्वरूप जो रिजल्ट मिलता है वो हमारे जो निषेचन के फलस्वरूप हमारा जायगोट फॉर्म होता है, और जायगोट जब डेवलप्ड हो जाता है, विकसित हो जाता है, तो वो हमारा क्या बन जाता है? एम्ब्रियो, भ्रूण। फिर the zygote divides repeatedly to give rise to a ball of cell. तो हमारा जो जायगोट है, जायगोट को हम युग्मनज भी कहते हैं, जो लगातार विभाजित होकर कोशिकाओं के गोले में बदलता है। तो जायगोट है, जायगोट डेवलप होकर एम्ब्रियो बन जाता है, और जो जायगोट है वो लगातार कोशिकाओं के गोले में बदल जाता है। उसके बाद जो हमारी कोशिकाएं हैं वो एक होने लगती हैं, मतलब वो सारी कोशिकाएं एकत्र होने लगती हैं और वो सारी कोशिकाएं एक जाल जैसा बना के क्या फॉर्म करती हैं? टिश्यू, उत्तक। और टिश्यू और अनेक टिश्यू बनाती हैं, तो टिश्यू क्या करता है? हमारे डिफरेंट बॉडी के पार्ट्स को बनाता है, प्रोड्यूस करता है। तो इससे विकसित हुई संरचना को हम क्या कहते हैं? भ्रूण कहते हैं। जैसे जायगोट, जायगोट डिवाइड होता है बहुत सारी सेल्स में, फिर सेल्स मिलकर उत्तक बनाते हैं, फिर टिश्यू बनाते हैं, फिर टिश्यू से हमारे ऑर्गन्स बनते हैं। तो जो ऑर्गन्स हमारे इस तरह जो हमारा डेवलपिंग चल रहा है, हम इसे क्या कहते हैं? एम्ब्रियो, भ्रूण। The embryo gets embedded in the wall of the uterus for further development. और फिर इस भ्रूण को गर्भाशय की दीवार में फिक्स कर दिया जाता है, जहाँ पर से वो विकसित होने लगती है। The embryo continues to develop in the uterus. It gradually develops body parts such as hand, legs, head, eye, ear, extra. The stage of the embryo in which all the body parts can be identified is called fetus. तो इस तरह फिर जब वो उत्तक इकट्ठा होकर टिश्यू बनाते हैं, टिश्यू से ऑर्गन्स बनाते हैं, तो ये कहाँ जाते हैं? गर्भाशय में। तो जो गर्भाशय में हमारा भ्रूण है उसमें धीरे धीरे आपकी विभिन्न बॉडी के पार्ट्स जैसे हाथ, पैर, आँखें, कान, तो ये सब चीज़ें उसमें डेवलप्ड होने लग जाती है। तो इस तरह जब भ्रूण की अवस्था जिसमें शारीरिक भागों की हम पहचान कर सकते हैं उसे हम क्या कहते हैं? गर्भ कहते हैं। जैसे ये देखो, ये बच्चा है, ये बच्चा पहले हमारा क्या था, हमारा स्पर्म और जो हमारा आपका एग था तो इन दोनों से मिलके फर्टिलाइजेशन हुआ। फर्टिलाइजेशन होने के कारण दो जाइगोट फॉर्म हुए, ठीक है? दोनों एक साथ ये जाइगोट कहलाया गया। फिर जाइगोट के अंदर हमारा क्या होता है? भ्रूण बनता है। भ्रूण कैसे बनता है? जो जाइगोट थे हमारा, वो छोटे छोटे सेल्स में डिवाइड होते जाते हैं, ठीक है? तो वो बहुत सारे सेल्स बनाता है। वो सेल्स अगर एक साथ एक स्ट्रक्चर बनाते हैं तो वो हमारा उत्तक बनता है, टिश्यू। और वो टिश्यू मिलकर धीरे धीरे क्या बनाते हैं? बॉडी के पार्ट्स बनाते हैं। तो एक टाइम ऐसा आता है जब वो सारे बॉडी के अच्छी तरह सारे पार्ट्स को प्रोड्यूस कर लेते हैं। तो ये देख सकते हो आप बच्चे में किस तरह बच्चे के आँख, कान, नाक, हाथ, तो ये किसकी वजह से हुआ? टिश्यू की वजह से। और टिश्यू कैसे बने? सेल की वजह से। और सेल कैसे बने? हमारे जाइगोट की वजह से। तो इस तरह ये प्रोसेस चलती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पे दिखाया है जाइगोट फॉर्मेशन। जाइगोट का फॉर्मेशन किस तरह हो रहा है, development of embryo from the zygote, और एम्ब्रियो कैसे डेवलप्ड कर रहा है जाइगोट से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे है जाइगोट, ठीक है। देखो जाइगोट का फॉर्मेशन किस तरह और यहाँ पे हमें इम्बर्डिंग एम्ब्रियो किस तरह मिल रहा है। ये zygote first step, second step, third step, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth. तो ये देखो जाइगोट मिक्स हुआ, इनमें प्रोसेस हुई। यहाँ पे ये थोड़े छोटे छोटे इसने सेल्स दिए, छोटी छोटी कोशिकाएं, यहाँ पे थोड़ी और बड़ी कोशिकाएं, यहाँ पे कोशिकाओं का एक जाल है। तो यहाँ पे ये क्या प्रोसेस हो रही है? टिश्यू की। और टिश्यू के बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हमारी बॉडी के पार्ट्स बन रहे हैं, और लास्ट में इस तरह का एम्बेडिंग एम्ब्रियो भ्रूण। तो आप यहाँ पे इसका डायग्राम अच्छे से देख सकते हैं। तो इस तरह हमारा बॉडी में क्या होता है, कोई भी बच्चा, बच्चे के बॉडी में, बॉडी के अंदर, गर्भाशय के अंदर किस तरह बॉडी के पार्ट्स का निर्माण होता है, तो ये आपने इस टॉपिक में पढ़ा। नेक्स्ट है हमारा young ones to adult. Next topic है यंग वंस टू अडल्ट। तो इसका मतलब है शिशु से वयस्क। यंग वंस मतलब शिशु, अडल्ट मतलब उससे थोड़ा बड़ा होना। The new individual which are born from born or hatched from the eggs continue to grow till they become the adults. जो हमारा उस एग से बना हुआ जो न्यू बॉर्न होता है, आप न्यू बॉर्न बेबी कह सकते हो, जो नया नया जो बेबी पैदा हुआ है, उसमें जो क्या कहते हैं, ग्रो होती रहती है, उसमें उसकी वृद्धि होती रहती है। कब तक होती रहती है? जब तक वो अडल्ट नहीं बन जाता है, जब तक वो वयस्क नहीं बन जाता है, उसमें वृद्धि होती रहती है।
In some animals the young ones may look very different from the adults. Recall the life cycle of silkworm. In some one, कुछ ऐसे जंतुओं होते हैं जिसमें जो हमारा नवजात जंतु है वयस्क से बिल्कुल अलग दिखाई देता है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए सिल्क वॉर्म। अब सिल्क वॉर्म क्या था? तो सिल्क वॉर्म हमारा वो कीड़ वो कीट था, रेशम का कीट, जिससे हम सिल्क मिलता था। सिल्क वॉर्म के बारे में हम इससे पहले सिक्स क्लास में पढ़ चुके हैं। तो देखो, सिल्क वॉर्म अपना अंडा देता है, उस अंडे से क्या निकलता है? लार्वा। लार्वा या फिर आप उसे कैटरपिलर भी कह सकते हैं। फिर उस कैटरपिलर से क्या होता है? प्यूपा बनता है। फिर प्यूपा से क्या बनता है? अडल्ट। तो ये प्रोसेस हम इससे पहली क्लास में पढ़ चुके हैं। तो देखो, observe the different stage of a frog. मेढक की जो अलग अलग अवस्था होती है उसके बारे में प्रेक्षण करो। From the egg to the adult stage, कि वो एग से, अंडे से, मेढक से अंडे से उसके बड़े होने तक क्या क्या उसके उसमें चेंजेस आते हैं। We find that there are three distinct stage. हम देखते हैं कि उसके उसमें तीन डिफरेंट स्टेज होती हैं। अंडा होता है, ठीक है, एग, एग के बाद टैडपोल जिसे हम लार्वा कहते हैं, और वो टैडपोल के बाद वो क्या हो जाता है? अडल्ट, अपने वयस्क रूप में आ जाता है। Don't the tadpole looks different from the adult? जो टैडपोल होता है वो वयस्क से बिल्कुल ही अलग दिखता है। Can you imagine that these two tadpole would same day become frogs? तो क्या आप इमेजिन कर सकते हो, कल्पना कर सकते हो कि ये एक दिन जो यही टैडपोल है जो बिल्कुल अलग दिख रहा है अपने वयस्क से, क्या वो एक दिन वैसा ही रूप धारण कर लेगा? सिमिलरली द कैटरपिलर और the pupa of silkworm looks very different from the adult moth. इसी तरह जो हमारा रेशम कीट है, और जो इसी तरह हमारा रेशम कीट की झिल्ली या प्यूपा जो भी है वो बहुत अलग दिखाई देता है। तो वयस्क में पाने जाने वाले लक्षण नवजात में नहीं पाए जाते हैं। जो लक्षण हमारे एडल्ट्स में पाए जा रहे हैं वो लक्षण हमारे जो न्यूली बॉर्न बेबी होता है किसी भी एनिमल्स का, किसी भी ह्यूमंस का, उसमें नहीं पाए जाते हैं। तो फिर टैडपोल और the features, then what happens to the tadpole और कैटरपिलर there after. तो टैडपोल और जो कैटरपिलर है हमारी इल्ली है, ठीक है, उसके साथ क्या होता है? तो आप यहाँ पे देख सकते हो, हमें लाइफ साइकिल ऑफ फ्रॉग दिखाई गई है। हमें क्या दिखाया है यहाँ पे? लाइफ साइकिल ऑफ फ्रॉग। ये हमारा अडल्ट फ्रॉग है जो एग देता है, तो इस तरह एक एग दिया, फिर उसके बाद जो उस एग से हमारा टैडपोल पैदा होता है, आप देख सकते हो किस तरह का टैडपोल, एक पत्ती के शेप में। उसके बाद लेट टैडपोल, ये जब पैदा होता है तो ये इस तरह का होता है, उसके बाद जब धीरे धीरे उसमें हल्की ग्रोथ होती है तो इस तरह का, और लास्ट में फिर वो अडल्ट में वापस से मेढक के रूप में आ जाता है।
तो नेक्स्ट है हमारा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, इसे हम कहेंगे अलैंगिक जनन। So far we have learned about reproduction in some familiar animals, but what about very small animals like hydra and microscopic organism like amoeba या amoeba? Do you know how they reproduce? Let's find out. तो अभी तक हम किसके बारे में जान रहे थे? अभी तक हम एनिमल्स के बारे में जान रहे थे, ठीक है। तो ये जितने भी एनिमल्स, फ्रॉग या जो भी थे, ये थोड़े बड़े थे, ठीक है, जिनको हम अपनी आंखों से देख सकते थे। पर जो एनिमल्स को हम अपनी आंखों से नहीं देख पा रहे, जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जंतु हैं, उनके उसमें रिप्रोडक्शन कैसे होता है, उनके उसमें जनन कैसे होता है। जैसे एग्जाम्पल है हाइड्रा और अमीबा, जो हमारे किसके अंदर आते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बडिंग इन हाइड्रा 9.11 में आपको दिखाया है ये हाइड्रा है, किस तरह इसमें बडिंग हो रही है। तो आप ये देख रहे होंगे कि यहाँ पे हो रही है, इसके निचले पोर्शन में। In each hydra there may be one more blocks. These blocks are the developing new individuals and they are called buds. प्रत्येक हाइड्रा में एक या अधिक उभार दिखाई दे सकते हैं, जैसे कि ऊपर डायग्राम में हमें दिखाई दे रहा था। तो जो ये उभार विकसित होते हैं ये इनके नए जीव होते हैं, जिन्हें हम बड्स कहते हैं या मुकुल कहते हैं। जो ये देखो उभरा हुआ ये आ रहा है ना, ये इसका नया जीव है, तो इसी को हम क्या कहते हैं, buds. Recall the presence of buds in yeast. स्मरण करने की कोशिश करो इन बड्स की प्रेजेंट हमने यीस्ट में देखी है। In hydra to the new individuals developed as outgrowth from a single parent. Hydra में जो होता है हमारा जो नया इंडिविजुअल डेवलप्ड हो रहा है, जो नया चीज़ उत्पन्न हो रही है, वो क्या होती है, एक सिंगल पेरेंट की होती है। This type of reproduction in which only a single parent is involve is called asexual reproduction. इस प्रकार के जनन को जिसमें केवल एक ही जनक नए जीव को जन्म देता है, जिसमें केवल एक ही पेरेंट, पेरेंट मतलब जनक, जिसमें केवल एक ही पेरेंट एक नए जीव को जन्म दे रहा है, इसे हम कहते हैं asexual reproduction. Since new individual develops from the buds in hydra, this type of asexual reproduction is called budding. तो जिस तरह हाइड्रा में एक नया बड्स उत्पन्न हुआ ओनली वन पेरेंट की सहायता से, तो इस टाइप के असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो हमारी बडिंग हो रही है, जो हमारे बड निकल रहे हैं, ठीक है, इन बड को, ये जो मुकुल निकले हैं, जो उभरा हुआ भाग है, इसे हम कहते हैं बडिंग।
नेक्स्ट है another method of asexual reproduction is observed in the microscopic organism amoeba. तो अन्य जो एसेक्सुअल हमारा रिप्रोडक्शन, इसकी और भी अलग सारी बहुत सारी मेथड है, तो जैसे कि हम इसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म अमीबा में देखेंगे। You have already learned about the structure of amoeba. You will recall that amoeba is a single celled organism. आपने अमीबा के बारे में इससे पहले पढ़ चुके हैं, जिसमें हमें ये पता चलता है कि अमीबा क्या है, एक कोशिकीय जीव है। It begins the process of the reproduction by the division of its uh, nucleus into two nuclei. This is followed by division of its body into two each part, receiving a nucleus. Finally, two amoeba are produced from one parent amoeba. तो जैसा कि आपको जो अमीबा में, ठीक है, अमीबा में इसका केंद्रक होता है, न्यूक्लियस होता है, ये केंद्रक दो भागों में डिवाइड हो जाता है। तो ये केंद्रक जब दो भागों में डिवाइड होता है तो इसके परिणाम स्वरूप जो दो केंद्रक है वो बाद बाद में अपना स्पेस अलग कर लेते हैं। जैसे ये है हमारा एक अमीबा, इसके अंदर ये हमारा एक केंद्रक है, तो ये एक केंद्रक डिवाइड होके दो भाग में बढ़ जाता है। उसके बाद ये फिर पूरा ही ऐसे इस तरह अपना ये यहाँ पे बीच में शिफ्ट हो गया ये, तो इस तरह एक ही एक अमीबा से हम दो अमीबा को रिप्रोडक्शन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डॉटर अमीबा, देखो न्यूक्लियस था, न्यूक्लियस दो भागों में डिवाइड हो रहा और फिर वो दोनों भाग अलग-अलग हो गए। तो इसे कहते हैं हम binary fission in amoeba, amoeba में द्विखंडन, बाइनरी फिजन, क्योंकि ये हमें दो अमीबा दे रहे हैं तो इसलिए इसे बाइनरी फिजन। तो नेक्स्ट है हमारे इसके कीवर्ड। कीवर्ड है हमारा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अलैंगिक जनन, बाइनरी फिजन मतलब द्विखंडन, budding, eggs, embryo, external fertilization, fertilization, foetus, internal fertilization, metamorphosis, oviparous animal, sexual reproduction, sperms, viviparous animal और जाइगोट। तो यहाँ पे आप इसकी what you have learned, what you have learned के अंदर, इस टॉपिक के अंदर हमने जो जो चीज़ें पढ़ी आपको इसके बारे में पता चलेगा। तो जैसे देखो फर्स्ट था हमारा इसमें there are two modes by which animals reproduce. There are, अभी हमने क्या पढ़ा, जंतुओं में दो विधियों द्वारा प्रजनन होता है, पहला है सेक्सुअल, दूसरा है असेक्सुअल। नेक्स्ट है reproduction resulting from the fusion of male and female gametes is called sexual reproduction. नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन द्वारा जनन को हम क्या कहते हैं, लैंगिक जनन। नेक्स्ट है the reproductive organs in the female include ovaries, oviduct and uterus.
अंडाशय, अंडावाहिनी एवं गर्भाशय किसके पार्ट है? फीमेल के। और the reproductive organs in male include, और मेल के कौन कौन से हैं? Testis, sperms, ducts, penis. Next है the ovary produce female gametes called ova and the testis produce female gametes called sperm. जो अंडाशय में मादा युग्मक उत्पन्न करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? अंडाणु। तथा वृषण नर युग्मक जो उत्पन्न करते हैं हम उसे कहते हैं शुक्राणु। फीमेल वाले के हम क्या कहते हैं? अंडाणु, और मेल वाले के हम कहते हैं शुक्राणु, स्पर्म्स और आपका ओवा। तो इस तरह आप इसे आगे को भी देखेंगे, आपको बहुत सारे इस चैप्टर के अंदर जितने भी हमने पढ़े थे इनके लास्ट में आपको इन शॉर्ट टर्म बताया गया है। नेक्स्ट है इसकी एक्सरसाइज। तो एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है, तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है explain the importance of reproduction in organism. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आंसर आपको दिया है, आप इस तरह लिखेंगे reproduction is a biological process through which living organism produce offspring similar to themselves. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है describe the process of fertilization in human being. तो जो हमने फर्टिलाइजेशन निषेचन की प्रक्रिया पढ़ी थी ह्यूमन बींग्स में, आपको वही बतानी है। तो ये आप यहाँ पर से लिख सकते हैं या इससे पहले जो हमने पढ़ा है आप उसे भी इसमें लिख सकते हैं। देखो, और इस तरह आपको डायग्राम शो करेंगे, human egg cell plus human sperm cell, तो इस तरह फर्टिलाइज्ड ह्यूमन एम्ब्रियो। नेक्स्ट है choose the most appropriate answer. Internal fertilization occur. तो इस तरह आपको इसमें आंसर चूज करने हैं। देखो, internal fertilization occur in the female body. A tadpole develops into an adult frog by the process of metamorphosis. The number of nuclei present in a zygote is 1. Next है ट्रू एंड फॉल्स। तो ट्रू एंड फॉल्स आप देख सकते हैं। तो इनको आप खुद करने की पहले कोशिश करें, फिर अपनी इस आंसर से इसे मैच करें। Give two difference between zygote and foetus. तो जाइगोट और फोएटस में डिफरेंस क्या है? Zygote it is fertilized egg from after the of the sperm with egg, और foetus it is stage of the embryo that show all the main fusion recognizable body parts of a mature organism. Zygote divides several times to an embryo और embryo gradually developed in foetus. तो इस तरह आप इन दोनों में डिफरेंस लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफाइन असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो अभी हमने पढ़ा था एसेक्सुअल किस में होता है, हाइड्रा और अमीबा में आप देख सकते हैं। हाइड्रा में कौन सी मेथड के थ्रू होता है, बडिंग प्रोसेस के थ्रू। और अमीबा में क्या होता है, बाइनरी फिजन। किस तरह एक अमीबा का जो न्यूक्लियस है वो दो में बढ़ जाता है और इस तरह एक अमीबा दो अमीबा को एक अमीबा से दो अमीबा बन जाते हैं। तो यहाँ पे आपको बडिंग का हाइड्रा का भी दिखाया है। नेक्स्ट है in which female reproductive organs does the embryo get embedded the embryo get embedded in the wall of the uterus तो क्वेश्चन नंबर एट्थ है what is metamorphosis give example तो मेटामॉर्फिस क्या होती है? जो हमारा टैटपोल या फिर कैटरपिलर होता है, उसकी जो स्टेज होती है यंग वंस उस यंग वन से जो अडल्ट स्टेज में आने के उसके चेंजेस होते हैं, वो हमारा मेटामॉर्फिस दिखाया ठीक है? तो आप ये देख सकते हैं मेटामॉर्फिस क्या है? बायोलॉजिकल प्रोसेस है transforming a larva larva into a adult larva का अडल्ट में बनना, ठीक है? वो हमारा किसके अंदर आता है? Metamorphosis difference between internal and external fertilization तो आपको इंटरनल और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में डिफरेंस देना है, ठीक? इंटरनल कहाँ होता है? Internal the fusion of male and the female gamete inside the body और external it involves the fusion of male gamete outside the female body तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं एक्सटर्नल के यहाँ पे एग्जांपल आपको फ़िश फ्रॉग स्टारफिश दिया है, जबकि इंटरनल का एग्जांपल आपको यहाँ पे ह्यूमन काउ हैन दिया है। तो ये है हमारी क्वेश्चन चैप्टर नंबर नाइन्थ की एक्सरसाइज।